हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Queen of Medicines में, जहां आपको मिलती है मेडिसिन्स के बारे में complete and right information. Friends, आपने थंबनेल में देख के समझ ही लिया होगा कि आज मैं बात करने जा रही हूं diclogem tablet के बारे में। ये देख लीजिए, diclogem tablet है और इस टैबलेट से लगभग सभी लोग परिचित भी हैं। ये ओटीसी प्रोडक्ट की तरह से इस टैबलेट का यूज़ करते हैं, बट ऐसा करना नहीं चाहिए। फ्रेंड्स, कोई भी मेडिसिन आपको बिना डॉक्टर के सलाह के बिल्कुल भी यूज़ नहीं करनी चाहिए। तो आज मैं कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगी diclogem tablet के बारे में। तो फ्रेंड्स, ये जो diclogem tablet है इसको ओमेगा बायोटेक लिमिटेड के द्वारा बनाया गया है। फ्रेंड्स, ये ओरिजिनल डाइक्लोजेम होती है। इसके अलावा कुछ अलग भी ब्रांड मार्केट में अवेलेबल रहते हैं, बट जितने भी ब्रांड है सबसे अच्छा ओमेगा बायोटेक का ही डाइक्लोजेम ये टैबलेट होती है। फ्रेंड्स, इसमें कंटेंट के बारे में अगर बात करें कि क्या-क्या कंटेंट इसमें ऐड किया गया है, तो इसमें diclofenac sodium और पैरासीटामोल ये दो कंटेंट से मिल करके ये टैबलेट बनी हुई है। इसमें diclofenac जो है वो 50 एम जी ऐड किया गया है और पैरासीटामोल 325 एम जी ऐड किया गया है। ये दोनों कंटेंट मिल के बहुत ही अच्छा वर्क करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको जॉइंट्स में पेन है, सर में दर्द है, कान में दर्द है या फिर दांत में दर्द है या फिर फीवर आ रहा है, तो उस कंडीशन में आप diclogem tablet का यूज़ कर सकते हैं और ये तुरंत आपको रिलीफ दिलाती है। पेन किलर की तरह से ये बहुत अच्छा वर्क करती है। अगर इसके मार्केट प्राइस की बात करें कि ये कितने रुपए में आपको मिलती है, तो लगभग आपको थर्टी रुपीज़ के मार्केट प्राइस पे ये दस टैबलेट आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर ईजिली मिल जाएंगी। फ्रेंड्स, इसको कई लोग तो ग्रीन पत्ते वाली टैबलेट भी बोलते हैं और इसके अलावा पिंक कलर में भी ये मार्केट में अवेलेबल रहती है। पिंक कलर के अलावा ब्राउन कलर में भी आती है, तो कई कलर में भी अलग-अलग आपको मिल जाएगी, बट ये ग्रीन कलर वाली बहुत अच्छी रहती है, आप इसका यूज़ कर सकते हैं। बट कुछ इसके साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं, जैसे कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी आपको इसका यूज़ नहीं करना चाहिए। अगर आपने अल्कोहल का सेवन किया है तो उस कंडीशन में भी इस टैबलेट का यूज़ नहीं करना चाहिए। या फिर अगर आपको diclofenac sodium से रिएक्शन है या एलर्जिक रिएक्शन शो करती है आपकी बॉडी, तो भी आपको इस टैबलेट का यूज़ नहीं करना चाहिए। अगर आप इस टैबलेट का यूज़ खाली पेट करते हैं तो आपको पेट में दर्द या फिर हार्ट बर्न जैसी समस्या देखने को मिल सकती है, हेडेक या वोमिटिंग जैसी भी शिकायत हो सकती है। तो इसलिए क्या इसकी डोज होनी चाहिए? वैसे तो इसकी जो नॉर्मल डोज है आप दो से तीन बार दिन में ले सकते हैं, बट अपने डॉक्टर के कंसल्ट पर ही आप यूज़ करें। फ्रेंड्स, ये जो वीडियोस होते हैं ये आपके नॉलेज पर्पज़ के लिए होते हैं। सेल्फ मेडिकेशन से आप बचें, क्योंकि कौन सी मेडिसिन कब लेनी है ये आपका डॉक्टर ही डिसाइड करता है आपकी कंडीशन को देख करके। तो अपने आप ना लें, डॉक्टर की सलाह पर ही यूज़ करें। फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.